यूपी में बदमाशों पर पुलिस कहर बनकर तूट रही है बहरायच पुलिस और स्वाट टीम ने कारवाई करते हुए 25,000 के इनामी शातिर को गिरफतार किया है जो जोएलर्स की दुकानों पर जाकर धोके से वेश कीमती जेबरात परहां साफ कर चोरी की घटना को अंजाम देते थे वहीं पुलिस अधिक्षक ने बताया कि गिरफत में आया अपराधी सक्री अपराधों में लिपत है जिसे मुख्विर की सूचना के बाद गेरा बंदी कर गिरफतार किया गया है तो दोखा धड़ी के मामले उतरप्रदेश में लगातार सामने आ रहे हैं और दोखे धड़ी को देकर के कुछ लोग मुनाफ़ा कमाने की कोशिश करते हैं लेकिन जब नाकाम्याब होते हैं और पुलिस का शिकंजा उन पर कसता है तो उनके शातिर अंदाज जो है वो धरे किधरे रह जाते हैं